लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें पद्मालयां, पद्मकरां, पद्मपत्रनिभेक्षनां, वन्दे पद्ममुखीं देवीं, पद्मनाः प्रिया महं। पद्मालयां, पद्मकरां पद्मकरां पद्मकरां। बात है महाराज आप नहीं जानते ये मूर्ती पचास लाग की है और कल गुविन नगर के मंदिर में इसकी स्थापना अत्यावशक है अरे इस मूर्ती को भी वहीं रख दीजिए न क्यों बोज उठाया हुआ है ये मूर्ती इतनी मुल्यवान नहीं और फिर ये तो हमारे भगवान है हमारे लिए बोज थो रही है संध्या ट्रेन में होने वाली है इसलिए संध्या की पूजा के लिए मैं अपने भगवान को जूपत तेरा अब जा आब जिंता मत कीजिए मूर्ती की हिफाज़त के लिए राष्टे के हर स्टेशन पर पूलीस का पूरा बंदोबस कर दिया गया है चली अपने कंपार्टमेंट की तरफ धन्यवार्ण रत रबन्र मदर सकते boils रत रो रत रो रत रो रत रो तेरी यार तेरा लाथ तेरा प्यार तेरा रूप तेरी गन्स के खुस्षबू मेरे तेली में है तूही दू जब से हम मिले हैं लोगों से कम मिले है ये तुने कर दिया है मुझे क्या जाजू उठे दिया तेरा नाम तेरा प्यार तेरा लूप तेरी जुल्फों की खुश्बूर वो मेरे दिल में है तू ही तू जीना तेरे लिए है मरना तेरे लिए है जीना तेरे लिए है मरना तेरे लिए है इसके खुश्बा नहीं है कोई ही आज तू तेरी यार तेरा नाम तेरा प्यार तेरा रूप तेरी जुल्फों की खुश्बूर वो मेरे दिल में है तू ही तू कि खुश्वश सॉस्त वि प्रन्यटी तू कि खुश्बूत मैंतेल जाओ इस बोड़ भाधी के खुश्बू जीते रहो बच्चा अधे वाथ यह भी कमाल की वस्तु है भायो और बहलो क्या वंडरफुल कार्टून बन सकता है इस विशेपर एक तरफ एक पुजारी की बगल में मूर्ती और दूसरी तरफ एक मौडरन देवी की गोद में गुडिया पुजारी जी के बगल में गुडिया पुजारी जी के बगल में गुडिया भायो पुडिया लायो अ सुय 한다 हुआ हुआ है करिजने रो वकर देज़ब हम चांजातना झान तो भालत थो भालत लाँ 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 लाट लाट हम चोई हम आड़ग intentar क्लाम ऑजर में मैं आप पुरीन फॉलिप लाट हमर मिन ये हों निफम चा पिर नेह है रहर आप लाला, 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 लाला! अनर सर मोर तेरे कालो, चल दर अगर किसी डिसमें को जाने की कोशिश की जही भूंक्डे रखिया जाएगा हम इसका थेखाया, वख़ो अगर तुझे अपनी जान तारी है तो इस बोर्ती को छोड़ता है नहीं मैं अपनी जान दे दूगा मगर अपने राम को नहीं छोड़ूँगा अगर तुझ जानी देना चाहता है तो तेरी मर्दी चलाओ प्यारे खूनी कमीने मैं तेरा खून पी जाओंगी सवाल जवाब नहीं बैबे पुझाओ रंजी तुझ मैं पुझारी जी का खून क्यों किया सवाल जवाब नहीं सूरच तुम अच्छी तरह से जानते कि हमें अपने मकसद को हासल करने के लिए कुछ भी करना पड़ सकता है और फिर पचास लाग कि इस मुर्थी के लिए अगर मैंने इस बुड़े का खून भी कर दिया तो कौन सी आफ़ा दा लेगी अब इससे पहले यहां कोई आ जाए हमें फॉरन यहां से निकल जाना चाहिए ज़रो रंजी मैंने आज तक तुम लोगों का साथ दिया सर्फ इसी शक्वर के पास सिर्फ मुर्थियों की चोरी तक रहे गी लेकिन आज आज तुम्हारे हाथ किसी मासूं के खून से रंग चुप और मैं पहले भी कह चुका हूँ मैं ऐसे हाथों में अपना हाथ कभी नहीं हूँ तो इसका मतलब है कि तुम भी हम लोगों से गद्दारी करना चाहते हो अबर्ण अपनी अपनी बंदू के भेंट दो और ना थेलो मैंस उठाली जी सब बंदू को और सारे मुसाफिरों को मुर्ची समेठ थैनने ले जए आप लोग सब बैंद में बेच चाहिए चलो कमान अलव यू मूव और तीज ये कार्टन कैसा लगा आपको एक तरफ एक खतनाग मुझ्रिम और दूसरी तरफ एक सैमी हुई सी लड़की पीछी गुंडों की जीप भी आ रही है करन दो ही करने दो हरू करने ना यालव झास करने उट करने में अभू लोल पर व्व Boot करने में आपको पीज पीजड़ क्ने लद्स और कि पर घूए आजा आपकी को हिला आजा आजाए्ट कि आए मुल दे कंद ला पूहीं कि दो पूए हूं आजा आजा हूं मुली जवाब नहीं, इस कुट्टे को मर्गर तक पहुचाना बहुत द्रोरी है आप, आप समझते क्यों नहीं इंस्पेक्टर, अगर मेरी भेहन मुझे नहीं मिली तो मैं पागल हो जाओंगा Mr. Vinod, आप इस इलाके के respectable आदमी हैं, इतने बड़ी T-State के मालिक हैं, एक पढ़े लेकर इंसान हैं, फिर भी आप इस तरह से बच्पने की बाते कर रहे हैं क्या आपको पुलिस फोर्स पर भरुसा नहीं, हम पूरी कोशिश करेंगे कोशिश, कोशिश से कुछ नहीं होगा इंस्पेक्टर साहब आपको चाहिए तो मैं भी आपके साथ चलता हूँ बड़सो के बात सपना लंडन से लोटी है नहीं जानता था कि यहां खदम रखते ही मुसीबत में पड़ जाएगी मैं तो कहता हूँ इंस्पेक्टर साहब आप शहर से दो-चार दस ट्रक मंगा लेजे पुलिस फोर्स के जितना खर्चों मैं दूँगा यह लेजी यह लेजी ब्लैंक चेक इंस्पेक्टर आप आप कहा जा रहे हैं अगर इसी तरह से मैं आपकी बातों में अपना वक्त जाय करता रहा तो मुझरिम हमारी पहुंच से बहुत दूर चले जाएंगे मेरा काम मुझ पर छोड़ दीजिए विश्वास रखिए एकाम मेरस वक्ति चाहएं अपके बेहन जल से जल आप पहुंच जाएगी आप लेकिन बहुत चालक हैं आप क्यों क्या हुआ मेरे बारे में ने भाया के बारे में मेरी ट इस्टेट चेएक बारे में तब कुछ जानने आपसे लेकिन अपने बारे में आपने एक लर्थ भी नहीं कहा मुझसे मेरे बारे में जाना चाहती है जी हाँ आओ यहाँ से मेरा बच्पन शुरू हुआ था और यहाँ आकर मुझे पता चला मैं जवान हुआ रहा हूँ बस यही है मेरी आज तक की सिम्गी इसे तुम एक सर्कल कह सकती हो या एक पेक जीरो बच्पन से लेकर आज तक इसी दाइरे के अंदर में भटकता रहा हूँ अकेला तनहा अपने गुनाओं के बोच के साथ लेकिन आज इस दाइरे को तोड़कर मैंने बाहर कदम दखा है आज के बाद तो जिन्गी शुरू करनी है और जो चीज शुरू ही नहीं हुई उसके बारे मैं अभी से तुम्हें क्या बता सकता हूँ मैंने आपसे कहा ना मेरे भाहिया बहुत शरीफ इंसान है मेरे साथ चलिए वहां आपको किसी किसम की कोई तक्लीफ नहीं होगी है तक्लीफे उठाने और सेने की तो आदत पड़ गी है मगया कभी शरीफों में रहा नहीं इसलिए शरीफ लोगों से डर सा लगता है लेकिन मैं आपसे वादा करता हूँ जब कभी मैं अपने आपको इसकाबिल समझोंगा आपको बसाओंगा तो अब कहा जाना चाहते हैं अपने आपको तक्दीर के सहारे छोड़ गिया है देखते हैं कहां ले जाती है सपना तुम इन लोगों के साथ चली जाओ लेकिन ऐसी हालत में मैं आपको छोड़ कर कैसे जा सकती हूँ देखो सपना तुम जानती हो मैं एक मोश्रिम हूँ और पुलीस को मेरी तलाश है लेकिन अभी मैं अपने आपको कारणून के हावाले नहीं करना चाहता । इससे पहले मैं अपने गुराओं का प्रफश चिस करना चाहता हूँ तुम जाओ सपना मेरे साथ अपने आपको मुसीबत में क्या डालती हो अपने वादा याद है ना अच्छी तरह याद, एक नहीं मैं तुमसे में लिजारे करें और मैं उस दिन का इंतजार करेंगे एक्स्चूज मी, आपका नाम इस सपना है? जी आप मिसर विनोज सकसेना की है? जी हाँ, वो मेरे भाईया है थैंक गॉड आप मिल गए आपके भाईया आपके लिए बहुत परिशान है, लीज कम लीजिया मिसर विनोज, आपके अमानत भाईया शपना मेरी पहन थैंक्यू इंस्पेक्टर, थैंक्यू वरी मच आपने जानते आपने मुझ पे कितना बड़ा इसान किया है मैं इसके लिए आपको ने, मिसर विनोज, आपकी बहन आपका कहुच गई, इससे बड़का खुशी क्या हो सकती है अच्छा तो आप इजाद दीजिए जी बबाई इंस्पेक्टर वो, मुझरमों का कुछ पता चला? कब तक नहीं चलेगा मिसर विनोज, एक नएक दिन पता चली जाएगा जिम्मेदारियों का बोज है बैना, तुम क्या जानो, अब तुम आ गई हो, सब कुछ चीक हो जाएगा अरे हाँ, तुम्हे कोई परशानी तो नहीं हुई मैं तो बहुत ख़बर आ गया था जब मैने वो मन्हूस ख़बर सुती नहीं भाया, यह एड्वेंचर तो एक ऐसा एड्वेंचर था, जो मुझे जिन्दगी भार याद रहेगा एलरगी, थेलो यह नुक्सान तुन पुरा करेगा एक तो अंध्य होकर सरक पर गाड़ी चलाते हो, उपर से हमी ही डाटते हो हमें कुछ हो जाता तो कुछ हुआ तो नहीं न हटो, जाने दो हमे कसम इन जुल्फों की हमारा नुक्सान पुरा के बिना तुम यहां से नहीं जा सकती यह नुक्सान इन पैसों से पुरा नहीं हो सकता क्या मतलब? मतलब यह के जो तूड़ गया है वो एक मामुली शीशा था और जो खो गया है वो बहुत किंती चीज थी हमारे पास इसे ज्यादा पैसे नहीं है हमारे पास बहुत पैसे है चाहिए तुम्हे क्या? अब तक कहा थी तुम हमारी स्टेट में यहीरा चुपा हुआ था और अब तक हमें कबर नहीं थी खोश में आ जाओ साहब नहीं तो एक ही थपड से रोशनी निखा दूँगी हमारा नाम गंगा है गंगा तो फिर आज यह गंगा हमारे आंगन में बहेगी हमें छोड़ दो हमें हम कहते हैं छोड़ दो हमें एक मासुम लड़की के साथ इस तरह बत्तमीजी करते हैं शर्म ही आदी ऐ तुम कोन होते हो में रोगनेवाले यह हमारी जमीन है हमारी जागिर है यह हमारी मजदूर है UP温़ान कैई हड़ो वो दिन गह यह मिस्टर जब मजदूरों के साथ जागिरदार अपनी मनमानी किया करते है आज जमाना बदल चुका है अर मजदूर का जमीर जाग चुका है अब तुम लोग कोई जोर जबदस्ती नहीं कर सकते और हमारे रास्ते में आने वाली हर रुकावट को हम ठोकर मार कर उड़ा दिया करते हैं आप ने अपना परिचे तो दे दिया अब मुझे भी तो कुछ देना चाहे हुआएएएएए हुआएएए ऐ अग अब मार को एंध हुआ precist इसने हमसे तक कर ले ने कोशिश किये, जियक तो आप कोर इसके मुमे बानी देता, तेचिर उचको! हाके कुली रकोर, जबान! होश में हम तुमे रेने ने देंगे! और बेहोश तुमे होने ने देंगे! क्या बाता बेती? कौन है ये? तड़क का कुटा है मा! इसने हमसे गुस्ताखी किये! हम इसके तुकड़े तुकड़े कर देंगे! भांजे! तुकड़े तुकड़े करने के बाद इसे लो तुम कुट़्ों के आगे डाल देना! काशी वाले केशो काका कहते थे कि हाथ उठाने वाले का तुम हाथ भी काड़ डालना चाहिए! पैस कर बेठा! जा दे दे इसे! तुम जाने की बात कर रही हो! हम इसकी जान लेकर छोड़ेंगे! ब्रावो भाईया, ब्रावो! क्या बहादरी का नमूना पेश किया है? तुम्हे तो गोल्ड मेरल मिलना चाहिए! वैसे मैं पूर सकती हूँ, इसका कुसूर क्या है? इस कमेने का इतना कसूर क्या कम है, कि इसने हमें आखे दिखा लिक कोशिश की! भाईया, तुम्हारे हाथ ठक जाएंगे, लेकिन इसकी माते पर शिकन तक नहीं आएगी! मुझे तो लगता आज तुम बाजी हार जाओगे! अच्छा, तो तुम हमारी ताकत और इसकी हिम्मत का इम्तिहां लेना चाहती हूँ! तो देखो! यह क्या तनाशा हो रहा है? क्यों बांद रखा इस गरीब को? क्यों जुम कर रहे इस पर? डेड़ी, डेड़ी आप नहीं जानती है? मैं सब जानता हूँ! तुम्हारी कोई हरकत मुझसे छुपी नहीं है! आज तुमने किसी के शराफत पर कीचर इठालने की कोशिश की होगी और यह बेचारा आजने भी तुम्हारी असलियत जाने बगार धोके में आ गया होगा! डेड़ी! आप इस जब देखो मेरे बेटे को ही दानते रहते हैं कभी यह भी तु पूछे? मुझे कुछ पूछने की जरूरत नहीं जो आजमी जल्म सह रहा है और जिसकी जबान से इस जल्म के खलाफ एक लजब नहीं निकला वो जरूर निर्दोश है जी जाजी चोट खाया हुआ साम जिरा ज्यादा ख़तरनाक होता है काशी वाले केश का लेका तुम काएं काएं मत करो जाना से साम लोग जाना से हुष खाया खाया इदा। हाँ, तुम, हाँ एक बात याद रखना अच्छे आतमें को बुराय से दूर ही रहना चाहिए और फिर जब सामने वाले के पास ताकत के साथ साथ दौलत भी हो लेकिन दौलत की चाबुक हाथ में लेकर कोई किसी के साथ जबरदस्ती करें यह देखा भी तो नहीं जाता एक अमीर और दौलत मंद का बिगड़ा हुआ बेटा किसी के साथ जबरदस्ती करता है या क्या करता है उसके मूह लगने से तो यही बेतर है अपनी नजरें जुका कर रास्ता बदल देना चाहिए जान तो एक दिन जानी ही है लेकिन मेरी नजर में नजरें जुका कर जीना कोई जिनकी नहीं ठीक हा तुमने लगता अपने जिन्दगी से बहुत कुछ पा चुके हूँ और बहुत कुछ खो भी चुका हूँ क्या नाम है तुम्हारा ? हां तुम्हारा नाम क्या है? सूरज कौन कोन है तुमारे कभी सब थे आज कोई नहीं सुनके बड़ा अफसोस हुआ इस तरफ कैसे चले आए यूँ सबच लीजे किसमत ले आए किसमत उपर वाले ने भी इंसान के माते पर चन लकीरे खेंश कर नाम दे दिया है किसमत इतना बड़ा इंसान इन चन लकीरों का गुलाम बनके रह गया है आपका बहुत बहुत अनिवाद आज अगर आप नहोते तो शायद में भी नहोता क्या सुच मुझे इस दुनिया में तुमें अपना कहने वाले कोई नहीं अपना कहने से कोई अपना हो तो नहीं जाता अच्छा ठरो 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 इस आलत में तुम कहा जाओगे मेरा मतलब है अभी अभी तुमने कहा ना इस दुनिया में तुम बिल्कुल अकेले हो तो कुछ दिन यहां क्यों नहीं ठर जाते है हमारे पास कुछ दिन क्या यह जीवन आप ही ने दिया है आप चाहे तो मैं सारा जीवन आपके जर्लों में कुजार रगता हूँ ना जाने क्यों तुम्हें देखकर तुम पर कुछ तरह सारा है शरीफ गर के लगते हो अभी तुमने कहा ना कि कि किसी को अपना कहने से अभी कोई अपना नहीं बन जाता लेकन आज से तुम मुझे अपना ही समझा सब्ये बहन बहन तुमने कुछ सुना हम क्या बात है भईया सत्यानास हो गया है कुछ कहोगे भी हुआ क्या अब होने के लिए बाग की का रह गया है सब्यक्ता जिसे तुम्हारा बेटा टुक्ड़े-टुक्ड़े करना चाहता था तुम्हारे पती ने उसे घर में रख लिया है वो उसे पुछकार रहे हैं और दुमिलाता उनके आगे पीछे घूम रहा है क्या कहते हो भईया वो अचनवी गुंदा बदमाश इस घर में कैसे रह सकता है वो यही रहेगा मैंने कुछ सोच समझ करी उसे इस घर में रखा है पादकर जब सब काम आप अपनी मर्दी से करने लग गई है तो एक काम और भी कीजिए हम सब को थोड़ा सा जहर दे दीजिए फिर आपके जो जी में आए करीए आपको कोई नहीं रोकेगा यह क्या करी हो तुम नचरे दिन बदिन क्या होता जा रहा है आपको पहले ही इस घर में मेरी यह साथ शराव क्या कम थी जो उपर से गुंडे और अवारा लोगों को भी घर में ला बिठाया है आपने कोशल्या अगर अपनी खुशे के लिए मैंने किसी को सहारा दिया है तो तुम्हें तकलीप नहीं होनी चाहिए इस तरह बिगरने से तो यही बेतर है कि तुम भी उससे प्यार से पेशाओ पेशारे के दिल खुश हो जाएगा तुम्ह जिसकी बचे से आज आज आपने मेरे बच्चे को डाटा फटकारा मुझे तो उसकी सुरत अभी नफरक है आप कीची अपनी मनमानी जियो हमारे चीबे आएगा हम भए करहेंगे शर्лов ओ प्रितम तुम क्यूं खााली पीरी इस शराब के लिए अपना जिंदगी बढ़ा स्था है अपने तो जिंदगी ब़्वादी के लिए मेरी आदी जिंदगी शराब के लिए आधी जिन्दगी शबाब के लिए मतलब तुम्हारे लिए अच्छा इससे पहले कि वह बुड़्डा आजा है एक नोटाक उडेल दो उस मटके से इस मटके में है जल्दी है क्या मचली है कर देंगा करेंगा कभी दान धरम भी कर लिया करो इधर करेंगा तो उधर काम आएगा क्यों मेरी यह कर देखो हमको मालूम था कि हम दुकान से दो मिनेट के लिए बाहर जाएगा तो तुम इदर कपक परेगा किसी लिए चेट से भागता हुआ आया थोरन पैसा निकालो आरे बड़े जालिम हो तुम डेल फुट के विलन ना शराब के गिलास की तरफ देखने देते हो ना तुम को हजार बार बोला कि हमको अंकल मत बोलो मेरी जब तुम अंकल बोलता है तो उपर ही हमको कुछ होने लगता है अंकल मत बोलो अंकल मैंने खाता है जाओ लामिर्ची का पाउड़ अंकल फिर अंकल मैंने खाता है जाओ लामिर्ची का पाउड़ गया अरो मेरा मुझ जल गया अरो बाफ रेंड यह किस कमभाद की हरकत है अरो शराब के नाम पर मिर्ची का शर्बत बेज़ते हो मैं अभी जाकर पुलिस में खबर करता हूँ और अभी करवाता हूँ यह दुकान बंदी तुम मेरी दुकान बंकर आना जाता है आरे अंकल चूप मेरा को अंकल मत बोर प्रॉड करने असे हैं कुछ बोल गया था कुछ घलत बोला जा ना गलती तेरी है ना गल्की मेरी है गल्की है इस दुकान काम मेरी ला गोटा जल्दी कर हो अखवे, वो अखवे! अखवे, अखवे! अखवे! झाला झाला जागेदार साहब, आप बहुत ही भागिशाली है, खरवान कृष्ण के जन दिन ही आपके बड़े बेटे का जन हुआ था, जिहां, इसलिए हर बरसी सहवले में दोरी खुशी मनाई जाती है, लेकिन आपका लाला किशन है कहां? मालिक, अब तुम इस कमरे में कसे जलिया है? योई कमरे का दर्वाजा खुला देखा तो मैं अंजर चलाया, आप मुझे गलत मद समज़ें, मालिक, मैं चोर नहीं हूँ, मैं जानता हूँ यह मूर्ती, क्या जानता हूँ इस मूर्ती के बारे में? अब यही के यह बहुत किंती है यह मूर्ती मैंने मेरे किशन के रूप में बनवाई थी बड़ा प्यारा बेटा था मेरा जो बचपड में मुझे छोड़ के चला गया इस इस मूर्ती की हिन्ही इस कमरी की एक एक चीज के पीछे मेरी जिन्देगी की दुख भरी कहानी चुपी हुई है मैंने ही जानता था मेरी इस छोटी सी भूल से आपके दिल को इतनी तकलिफ हो जही कि बासुरी तुम ही बजा रहे थे ना जी मेरे किशन की तरह तुम भी बासुरी बहुत अच्छी बजा लेते का मका कमरे मके का आने की जाज़त नहीं देता लेकिन अगर तुम चाहओ तो कभी उत्याक क 15 बेटे का गम भुलाने के लिए मैंने कभी साहर tääलिया लेकिन उसे कभी भुला नहीं पाता कभी भुला नहीं पाता हु कर थिट जो अव्मारी ईन Alai domain अंजसे छुपा रही है तुमसे मतलब मतलब जरु इतनायники बड़े बाइशेट-चोटी बेन पुछ हुपा रहा चाहिए जो तुमारा वो हमारे जो यह हमारा वो तुमारा अए यह 15 तो आ अए मूध हो आउ जोकर अरे क्यों परेशान कर रही है मेरे बेते को हां तारा दिन धूप में परेशान होकर घर लवता है भूखा होगा उस तो ख्याल कर बस महिया एक तुई है जो मेरा ख्याल रखती है और कोई मेरा ख्याल नहीं रखता महिया बहुत भूग लगी है चल चल भूब भूख तो लगई होगी चल बटा चल त बैरा prioritize अद क्छान ले आती है अधेश कि ऐटा है इसा जल्ड़े ना मै खाना पाल प्रसुल्ड़ जकर चांड है अधेला ऑउस्टन सब भूख है प्याज अरे हाँए प्याज ले, प्याज ले, अरे मिरश ले, मिरची, मिर्ची भी चले गी मही आजकर गर्मी बहुत हो गई है न तू फिकर मत कर अब की बार गंगा को चनका मेलेगी न तो उसके पैसों से इस घर में बिजली का पंगा लगवा दूगा तू फिकर मत किया कर वेकूल फिकर मत किया कर हाँ dennlar जिंदगी का मज़रा गया मही यह बता अभी यह क्या खाय तू ने अपनी मा का खाय तूझ अपनी मा का खाये थिए अपनी ने पहन का को म ​ लड़ाते लुच시्टarा! बईकर, तरह दए्ल!" सुराज! क्या तुम्दे शरत प tremendous हो?! पीता तो नहीं, लेकिन आजसे पीत होuest ce क्यों पीता हो? आप क्यों फीते हैं मैं मेरी बात औरे सुरज मैं तक गरती ही दिवार हूं लेकिन तुम्हारे सामने तो सारी जिन्दगी पड़ी है यह चीज बहुत बुरी है जिसमें को खोकला कर देती है हाटा लोग ग्लास मालिक यह ग्लास तो मेरी जिन्दगी की तरह खाली है लेकिन बेख रहा हूं आपके ग्लास में बहुत दुख बहुत बहुत अगर आपके कुछ दुख दर्द मैं अपनी जिन्दगी के साथ बाटूम तो इसमें आपका क्या नुक्सान होता है अरे तुम तो बैस करने लगे वही, बात ये सूरज, जब से मेरा बेटा बरसु पहले मुझे अखेला छोड़ गया, उसी दिल से शराफ को मैंने अपने साथी बना लिया आपका बेटा आपको छोड़ के नहीं गया, मालिक क्या? मैं देख रहा हूँ, वो आपकी आँखों से दूर जरूर है, लेकिन दिल से दूर नहीं मालिक, आप उसके लिए इतने दुखी है, तो क्या मैं आपका दुख बाटने के लिए आपका साथ लेगे सकता? नहीं सुरज नहीं, मैंने तुम्हे अपने बेटी की तरह माना है, क्या कोई बाट ये चाहेगा, उसका बेटा उसकी आँखों के सामने इस दलदल में डूपता चला जाए? नहीं मालिक, जो चीज मेरे लिए जहर है, वो आपके लिए अमरत नहीं हो सकता है, अपना दुख बलाने के लिए, अगर आपको इसी का सहारा चाहिए, तो फिर मेरी यहां क्या जरूरत है? मैं आज ही यहां से चला जाता हूँ, अभी इसी बाटा है, त्यारो सूरज, सूर सूरज, मैं आज ही सशराब छोड़ दूगा, अगर तुम वचन दो, कि तुम कभी मुझे छोड़कर नहीं जाओगे, अब वचन दो सूरज, मैं वचन देता हूँ, मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाओगा, कर जाना ही है, तो यह बुरा ही जाएगी, सलाम साब, सुनाएं, आपके यहां कोई नौकरी खाली है? नौकरी तो है सही, लेकिन तुम, आज से पहले कहा नौकरी की है तुमने? हाजी, हमारे दिन फिर हैं जो हम नौकरी करते हैं, वो तो हम.. कहा तक पड़े लिखे हो? अजी, कमाल की बात करते हैं आप, पढ़ाई लिखाई, पढ़ाई लिखाई करें हमारे दुश्मन तो फिर यहां किसली आए हो? वता चला था कि आपके यहां कोई नौकरी की जगए खाली है, तो हम यह कहने आए हैं कि हमारे भरोसे मत रहेगा हमने तो अपनी मईया से वादा किया था, बस निभाने चले आए, अब जा रहे हैं अपने अड़े पे, राम राम सुनहा तुमने सपना, ऐसे लोग भी अभी तक महजूद हैं दुनिया में, इन्हें तो किसी म्यूजिम में रखना चाहिए, क्यों? आपका अपने बारे में क्या ख्याल है भाईया? मेरे बारे, क्या? देख रही हूँ, इतनी बड़ी जायदाद, इतनी बड़ी टी ए स्टेट के होते हुए भी आप बस नमामली फूलों के बिसनस में उल्चे हुए हैं देखो सपना, वो जायदाद और इती स्टेट किसी की अमानत है, तुम्हारी अमानत मैं तो बस एक चौकीदार हूँ, मालिक तो तुम हो भाईया, फिर वो ही बात सची बात कहने में डर किस बात का? और उन जब एक बाशा होकर अपने ले टोपियां सिया करता था, मैं इन फूलों का छोटा मोटा बिजनस कर लेता हूँ बस यही एक चिंता है, अंकल ने मरते वक्त जुजे मेदारी सौपी थी, उसे किसी तरह निपा सकूँ किसी अच्छी जगा, किसी अच्छे शरीफ लड़के के साथ, तुम्हारी शादी ओ भाईया शादी की बात की तो बखताने लगी? अच्छा भाईया, अभी अभी वो आदमी तुम्हारे पास नौकरी के लिए आया था, तो क्या कोई नौकरी है तुम्हारे पास? तुम्हारा क्या इरादा है मैं तो अब बस यही जाना चाहती हूं नौकरी तो है सपना लेकिन आजकल किसी के माथे पर तो लिखा नहीं होता कि वह इंसान कितना इमानदार है भरोसे के काबिल है या नहीं उसकी पिछली जिंदिगी पर किसी जुर्म का दाख तो नहीं और त अधिस सोच पड़ गई हो नहीं कुछ नहीं बस इन ही एक खयाल आ गया था तो है इन इतनी घवराट में कहां चले जा रहे हो चुप क्यों हो जवाब क्यों नहीं देते चोरी करके तुन ही जा रहे हो अज़कल की नौकरों की नियत का कोई ठीकाना नहीं यह तुम्हारी घर की नई नौकर है नौकर ही समझवा सपना घर की सफाई से लेकर ट्राइवरी तक हर काम कर लेता है विसे डैडी का भी जवाब नहीं बहुत सर्चडा रखाया उन्होंने से जाओ, गराज में से गारी निकाल कर लाओ मेम सापको उनके घर पहुंचाना है जाओ जी है सपना तू उधर क्या देख रही है पूरा यूरॉप घूमकर आई है कोई खुबसूरत जवान नहीं मिला तुजी धत, क्या बक्ति है में रहाँ उआज मे मेनस सिमिले नहीं नहीं अती और कर राप मैंने कासा था न आपसे जिस दिर में इस काब्ल हो जाओंगा श्रम ज़र लंगा कभी मेरी रेख नहीं आये सपना इनसान कभी-कभी कितना मच्बूर हो जाता तो नहीं समझ पाऊगी चेरो एक दूरी तो हटी आप से तुम पर तो आ गए आप एक उल्चिन और भी सुझा दीजे इस घट्या नौकरी करने की क्या जरूरत थी आपको अगर नौकरी ही करनी थी तो मेरी भाईया के पास आ जाते खमसी कम सात्तु रहता इसके पीछे भी ए मैं उस घर का मालिक हूँ क्या यह सब क्यों हुआ कैसे हुआ तो मैं सब कुछ बदा कर शायद मेरे दिल का बूझ हलका हो सब्सक्राइब आखिर तुम अपनी असलित सबको बता क्यों नहीं देते कब तक अपने घर में अजनवी बनकर रहोगे सपना मैं अपने बाप के सपनों को तोड़ना नहीं चाता उन्हीं क्या पता उनका वो नन्ना सा मासुम बेटा किशन आज जमाने की ठोकरों से एक मुझ्रम बन चुका है मैं किस मुझ से इस सूलज को किशन के रूप में उनके सामने पेश करू सपना अगर उन्हें पता चल गया कि उनका बेटा किशन एक मुझ्रम है तो उनकी रही सही सिंदगी की आस भी ठोट जाएगी जब तक मेरे दम में दम है मैं उनकी ये डोट तूटने नहीं दूगा इतना बोच तुम अकेले उठाओगे क्या मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकती मदद तो नहीं एक ऐसान ज़रूर कर सकती है जब तक मैं अपने इस उजड़ूए घर की खुशियां वापस नहीं लोटा लेता तुम ये रास बस अपने तक ही रखोगी मुझे वचन दो सपना मेरी असलियत के बारे में तुम किसी से कुछ नहीं कहोगी एक वचन तुम्हें भी मुझे देना होगा कभी मुझे अपने से अलग नहीं समझोगे बारे शुरू होगे होने दो भीग जाओगे भीग जाने दो आज इस पारिश में सारी दूरियां धूल जाने दो चिप क्यूं हो कुछ कहना तो चाहता हूँ लगन अजाने के उन दिल के बाद जबान पर आते आते रोख जाती है कुछ कहना कोई कुछ नहीं कहेगा कुछ कहता कोई कुछ नहीं कहेगा अच्छा बहाना है कि वासम सुआना है कुछ करगा कुछ नहीं करेगा अच्छा बहाना है कि ये दिल दिवाना है कि अच्छा बहाना लालालालालाला आज इस मुलाकात में बादरों की बारात में क्या मज़ा आया मलगीना आज इस बरसात में आज इस मुलाकात में बादरों की बारात में क्या मजा आया लगी आप जो इस गर साथ में इस निंजिन में दिलने जो कोई कुछ नहीं कहेगा अच्छा दाहना है कि दिल दिवाना है कुछ कहेगा कोई कुछ नहीं कहेगा वो जो मुझको कहना न था वो भी मैंने तो कह दिया जो हुआ मुझको हुआ तुमको नहीं कुछ भी हुआ वो जो मुझको कहना न था वो भी मैंने तो कह दिया जो हुआ मुझको हुआ तुमको नहीं कुछ भी हुआ इस जिम जिम में दिल रख दो कुई कुछ नहीं कहेगा अरे अच्छा बहाना है कि ये दिल दिमाना है कुछ कह दो कुछ नहीं कहेगा कुछ कर दो कुछ करता अरे जिमाना सब्सक्राइब इस बार भी दस अरे भै क्या करूँ मैं महंगाई बहुत बढ़ गई है 200 रुपए की बोतला आती है में भांजे के दोस्तों के लिए चल जा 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 आगंगा ये ले तेरे 50 और 10 मेरी कमिशन किस बात के दस महनत करे हम पसीना बहाए हम और तुम लकड़ी की इस कुर्सी पर बैटकर रोप भी जमाओ और कमिशन भी खाओ कहाँ का इसाथ है ये तीन फूटकी छोक्ती और द्रच भर लंबी जबान क्या है तुम्हें बहुत घमंड है अपनी जवानी का जवानी का नेली साहब हमें घमंड है अपनी इज़त का अपनी शराफत का तुम्हारी इज़त और शराफत की कीमत चांदी के चंड टुकड़े हैं शायद ये भूल रही हो तुम और आप शायद ये भूल रहे हैं आपकी दौलत सब कुछ खरीच सकती है किसी खरीब की इज़त या शराफत नहीं खरीच सकती क्या नहीं खरीच सकते चावल काशी वाले केशो काका कहते थे कि अगर चावल नसीब ना हो तो चावल का छिलका ही उबालकर बच्चों को पिला देना चाहिए उसमें भी बहुत बिटेबन होती है यहा और नाम दो सब खत्म गई हुआ हुए तुम इन कियो लेकिन आज आज अचानक आ गया और आपके बारे में जो कुस्तुना था वो अपनी आँखोसे देख भी लिया अहां देख हैं काय कारुबधर बड़ी अच्छी तरह चल रहा है लेकिन आप खड़े क्यों है बाठिए ना पहले आप यहां से रतिये सुरज आज से इस कुछी पर तुम बैठोगे जी हाँ तुम और साले साहब कमीशन के रुपए जो आपकी टोपी में से जहांक रहे हैं उन्हें टेबल बर रख दीजिए काशी वाले केशव काका जो कहते थे कह गये अब जो मैं कहता हूं कीजिए रख दीजी रुपए आज से आपकी सारी जिम्मेदार यह खतम यहां का सारा काम काज सूरज देखेगा जी सूरज आज से यहां के मालिक तुम हो यह गरीब मजदूर के रुपए उन्हें लोटा दे बात यह मालिक ने मुझे यहां की जिम्मेदारी सौंती है वाट हाँ मैंनों बहुत समझाया लेकिन तुम तो जानते हो विजे उन्हें चोटे मालिक कहो कुर्सी बर बैट यह अपनी आउकाद भुल गए माफ किजिए चोटे मालिक आप खड़े क्यों हैं बैठे तसी मुझे तुम जैसे खुशामदी चम्चों की सूरत से सख नफत है ना जाने ड़ी ने क्या समझ कर तुम जैसे आस्तिंके साम को पाल रखा है अस्नी आप शायद किसी ज़रुरत के लिए आयते हैं यह लीजे द कुशन है चलो गुरु तुम तो माल लेने गयते और खाली हाथ लोट रहा है माल के बिना सारा प्रोग्राम फ्रीका पड़ जाएगा गुरु अपनी जैप को भी साली आज ही खाली होना था चिंता क्यों करते हो अपना सेड गिरधारी लाल जिंदाबाद मैं उसे फोन कर द यह क्या मुशीबत है कहा गई मेरी प्यारी ओख क्या मुशीबत है यार उत्रो अरे लो आज सुवा सुवा ना जाने किसका मुझ देखा था हर काम उल्टा हो रहा है जेक गिरधारी लाल की यहां जल्दी पहुना था और साला टायर पंचर हो गया अरे कर गई ना मेरी दुनिया में अंधेरा मेरी लैला ए मिस्टर अब फुर्सत नहीं है वो मुझे धोका दे गई अब मेरा क्या होगा अरे काम करे कारे मैरे दुश्मान ऐतायर बदलने में मदद करो इसमें तुम्हारा फाइदा भी हो जागा उर हमारा का मुझाल हो जागा लेकिन क्या हो गया अधायर को टायर पंचर हो गया इससे इस से? हाँ, हाँ, देखो, वक्स जया मत करो, हम तुम्हें पांच रुपए देंगे, तुम हमारी मदद कर दो चायर इस से पंक्चर हो गया और पांच रुपए तुम मुझे दोगे? तदोगे? अभी लोगे, अभी निकाल निकाल झायर चायर तुम यहाँ! अभी लोगे, अभी लोगे पांच रुम्हें? निकाल ब्लाव, जोड़े? बहुत बहुत भन्यवार बाबु साहब आ लो गाप कैसे हो अच्छी हूं बाबु साहब हम तो बहुत खुश हैं आपको इस कुर्सी पर देखकर और हम ही क्या पूरी बस्ती आपकर बहुत खुश है क्या बाद है पिछले दो तीन दिन तुम काम पे नहीं आई है मा की तभी चीट नहीं थी अब कैसी है चीट है आच्छा ये लो एक सुझा नवस्ते नवस्ते यह हो तुम तुमसे कुछ लगाव साह हो गया जब भी तुम्हे देखता हूं तुमसे टकराने कुछ जीच जाता है किसी दिन इस टकर में टूट कर रह जाओगे बाबू एक बात पुशो गंगा तुम अपना इरादा क्यों नहीं बदल देती आप अपनी नियत क्यों नहीं बदल देती देखो गंगा हमारी ये दौलत तुम्हारी जिंदगी बदल सकती है और तक्दीर भी जब अब तक इन कागजों का वजन तुम्हारी अपनी जिंदगी नहीं बदल सका तो ये हमारी तक्दीर क्या बदलेगा बाबू हटा लो इन्हें हमारे सामने से वो और होंगे जो इस चमक की खातिर बिग जाते होंगे गंगा जिस मिटी से बनी है उसके सामने इन कागजों का वजन बहुत हलका है गंगा आज तक हमें ठुकराने की किसी ने हिम्मत नहीं की तुम नहीं जानती इसका अंजाम क्या हो सकता है जो हो रहा है वो भी अच्छा नहीं हो रहा है लिजे तुम्हारी रगों में शरीफ माबाप का खून है ऐसी हरकतों से तुम अपनी खून को शर्मिना कर रहे है तुम कौन होते हैं हमें भाशन देने वाले कुर्सी पर बैठ गए हो मगर ये मत भूलो अब भी तुम्हारी हैसियत हमारे टुकणों पर पढ़ने वाले कुत्ते से जादा नहीं दौलत और लाड़ प्यार ने उसका दिमाग दरूर खराब कर दिया है लेकिन दिल का बुरा नहीं है दिले फिर भी उसकी तरफ से मैं तुम से मापी मनता हूँ आप उस नीच राक्षिस की तरफदारी कर रहे है वो रास्ते से भटक गया है गंगा और कोई दूश नहीं है उसमें एक में एक दिन जब उसके आँख खुलेगी अपने आप रास्ते के आँगा गंगा मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ क्या कहना चाहते हैं आप यहीं कि मैं आहर क्या हूँ जी हाँ गंगा तुमने मेरी रातों की नीज और दिन का चैन लोट लिया है आज मुझे मैसूस हुआ जिसे मैं प्यार समझता रहा वो सिर्फ मेरी हवस थी और जिसे तुम हवस समझ रही हो वो मेरा प्यार है आई लव यू गंगा मैं तुम्हेरे बिना रह नहीं सकता तुम्हेरे बिना जी नहीं सकता अरे जब जब देखू मैं तेरी तरफ दिल धक से धरक जाता है आशी है दुड़के एक चिंगारी सोला भड़क जाता है जब जब देखू मैं तेरी तरफ दिल धक से धरक जाता है तुनों की रुच में तुम्हाटा बन के दिल में खटट जाता है ओ जब जब देखू मैं जब भी तेरा लादा दा लोगा से धरक जाता है मैं कितने परगाम देता हूँ कहती है क्या क्या ये मेरी आँखें करता हूँ कितनी आखों से बातें के प्यार मेरा चाने कहा रत्ते में अटक जाता है पापी है उड़के एक तिंदारी सोला भड़क जाता है अरे जब जब देखूं मैं ये प्यार है एक लंबा सफर तुछ को पता क्या हूँ बेखो गए लंबे सफर को छोटा बना दे मंदिल का मुझे को रस्ता बचा दे दिल से निखलता है रासता जो वो दिल का लच जाता है पापी है उड़के एक तिंदारी सोला भड़क जाता है जब जब देखों मैं तेरी तरफ दिल ख़पते भड़क जाता है तुलो पी रुच में दू आटा बन के दिल में ख़चक जाता है ला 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 मेरे यार को उस्ताद कहो तो उठा ले आए से ने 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 इसके साथ जबरदसी नहीं होगी ये उन में से नहीं है जो हमारे एक इशारे से आकर हमसे लिपड जाए इसके घमन और गरूर वाली अदाई तो हमें पसंद आई लेकिन एक दिन हम भी इसे बता देंगे अगर ये जिद्धी है तो हम भी बड़े जिद्धी है मैं हजार तफ़ा तुमसे कह चुकी हूँ इस तरह यहां मत आया करो अगर किसे ने देख दिया तो क्या करूं बेवी मजबूरी है जब तुम नहीं आती उन जाना पड़ता है मिना दर्वाला खोलो मिना कौन था वाल में क्या बक्ते हो तुम्हारे होश्ठिकाने है या नहीं देखो मीना इतनी राद गए एक जवान लड़की के कमरे में इस तरह कोई गहर शक्सा है तो खांदान की बनामी हो सकती है तुम कौन होते हैं उस खांदान की चिंता करने वाली हमारे रिष्टेदार हो मालिक हो क्या हो तुम मैं तुमनों का कोई नहीं एक अजनवी ही सही लेकिन इतना हक तो मुझे पहुंचता है कि तुम अगर कोई गलत कदम उठाओ तो मैं तुमें रोक सब्सक्राइब उसे मैं छुपाओगी ना कान था वो क्यों आया था यहां अब क्या यहां किसी के आने जाने के लिए भी तुम से इजाज़त देनी पड़ेगी यह मेरा कमरा है मैं जिसे चाहों बुला सकती हूं किसको बुलाए था तुमने बाया एक नीच इंसान आदी रात को तुम्हारे कमरे में मेरे सामने हमारी इज़त पर की चड़ उचा रहा है इसकी इतनी हमत किसको बिलाय थे तुम्हें तुम्हें इस पर हाथ उठानी की ज़रत नहीं है दोसरों को पत्थर मानने का हग उने ही होता है जिन्होंने खुद कोई पाप न किया हो खामोश हमारे घर के तुकड़ों पर पलते हो और घर के वारी से बात करने का सलीका नहीं यह आखे जाकर डेड़ी को दिखाना जो गंदी नाली के इस पत्थर को नजने क्यों इस घर की चौकट के अंदर ले आए इसलिए बेटे कि कभी इस पत्थर से टक्रा कर शायद तुम लोगों को भी होश आ जाए मेरे जीती जी जब इस घर की आलत है तो मेरे बाद नजने क्या होगी आखित बाद क्या है इतनी राद गई यह सब क्या हो रहा है अपनी इस लाडली से पूछो जो नजरे जुका है जबान पर ताला लगाए खड़ी है यह इस लाडले से पूछो जो लोफर और दूसरों को नीच करता है देडी आप किसी घर के सामने मुझे खामश करके मेरी बेज़त ही करने डेडी बेज़त ही उसकी होती जिसके कोई इज़त हो ठीक है जिस दिन आपकी नजरों में अप नहीं बात तो सुनो विजये जै से नहीं नहीं विजये तुम इस तो घर छोड़के नहीं जा सकते बात शुरू हुई थी खतम हो गई बात खतम नहीं हो आप शुरू हूई यह जिस घर मे घर के वारिज की को इज़त नहीं नहीं जाता मैं उस घर में अब north I mean citizens Hey मैं ही यहां से चलाया हूँ सुरज तुम वचन दे चिकर के मुझे छोड़कर नहीं जाओगे मालिक अगर मेरे जाने से यह घर बरवादी से बस सकता है तो मुझे अपना वह वचन तोड़ देने दीजी मुझे अगर हो सके तो इस घर की गिरती हुई दीवारों को संभाल लेगा तुम ने जो संभालना तो संभाल लिया हम मुबारक हो लेकिन इन आखोने किसी के सामने जुकना नहीं सेका समझे मैं जा रहा हूं अब उसी दिन लोटूँगा जब इस घर के काबिल समझा जाओंगा नहीं मिजे लोटा मेरे मेंदे मिजे शुक्त है आप बुला लिए उसे मिजे क्या हुआ पंक्चर ओ भीया अब क्या होगा लगता है यह सब इसकी वज़े से हुआ है हाँ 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 यह जूल मत कीजिये इसको भेकिये मत यह तो मेरी रोजी है तो यह तुम्हारी शरारत थी हाँ हाँ सब धंदे को शरारत का नाम मत दीजिये बोलिए तो टायर ठीक कर दू पांच मिनिट लगेंगे और पांच रुपए भी अच्या हाँ तो यह धंदा शुरू कर दिया है तुम्हे क्या करें साथ मुंग के देख रहे हो टायर बदलो हाँ जागिदा साब के हैं पहुंचना है नहीं बैट जाएए आराम से बैटिए दस मंजूर हो तो दस नहीं तो बस भाईया देदी को ना वहां फंक्शन शुरू भी हो जाएगा सुनो हाँ जी हाँ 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 क्या वह दस रुपए का चेक हाँ हे साब हमको यह चेक वेक नहीं चलेगा हमको नोट चाहिए वो भी असली और हो सके तो कलक निगालो निगालो जिल्दी ऐसे ऐसे लोग भी मिलते हैं यह लो दस वो लो टायर बताओ गुरू किस बात का दुख है क्या घर छोड़कर पच्टा रहो घर छोड़ने का कोई गम नहीं मुझे हम हैं तो सिर्फ एक बात का आज जन्माश्मी हैं और जन्माश्मी के दिन ही मेरे बड़े भैकिशन का जनम दिन भी है इसलिए दिन बड़ी धूमदाम से हवेली में मनाय जाता है और आज के दिन ही मैं उस हवेली से बाहर हूँ कौन कहता है तुम हवेली से बाहर हो वहां आज भी सब तुमारे इंतिजार में तड़प रहे हैं तुम चलो वीजे मैं तुम्हें लेने आया Get out चले जाओ यासे चला जाओंगा लेकिन आज के दिन तुमारा उस हवेली में होना बहुत जरूरी है मेरे भाई खावरदार जो मुझे भाई कहा मैं ऐसा पवित्र लव्थ तुम्हारी जबान से नहीं सुनना चाहता मैं कह चुका हूँ मैं तब तक उस हवेली में कदम नहीं रखूंगा जब तक मैं इस काविल नहीं बन जाता कौन कहता है तुम इसकाविल नहीं हो अगर तुम इसकाविल नहीं होते तो मैं यहां तुम यहां क्यों आए हो तुम मुझे और जलील करना चाहते हो बाप और बेटे के बीच दिवार खड़ी करके अपना उल्ल सिदा करना चाहते हो मैं तुम्हारी चाल खुब समझता हूँ आज मेरे भाईया का जनम दिन है इसलिए मैं तुम पर हाथ उठाना नहीं चाहता हूँ आज तुम्हारे भाईया का जनम दिन है इसी सदके मैं भी यही चाहता हूँ अगर मुसे कोई भूल हुई है तो माफ कर दो मुझे और हवेले लौट चलो हर्किस नहीं छोटा भाई नहीं होगा तो बड़े भाई के जनम दिन की पूझा अजूरी रह जाईगे अपने भाईया के जनम दिन की पूझा खिलिए मुझे वहाँ जाने की जरूरत नहीं वहां तो सिर्फ भहिया की मुर्थी की पुजा होती है लेकिन लेकिन मेरे भहिया सता मेरे साथ है यहाँ मेरे दिल में समझे अब गेट आट गेट लॉस्ट आज अच्छ अगर तुम्हारा भाय तुम्हारे सामने होता तो उसे जानकर बड़े खुशी होती है कि आज भी तुम्हारे दिल में उसके लिए कितना प्यार है कितनी तड़प है हाँ उसे दुख जरूर होता कि कि आज के दिन तुम उसके खुशी में शरीक नहीं हो आज साथ सिर्यका साथ आज जी प्रचन सिंह जी है आप पुरचन शिज राप आप अपर शुरुए अंकल अन्यमे देर हो गई हम हम ओ और आप रड़ी कम अंकल आप सॉरी यह लोग फॉरें टूरिस्ट है यहाँ सेर करने आया थे हमारा महल देखना चाहते थे इसलिए मैंने आपसे बिना इजाजत लिए इने इन्वाइट कर दिया, I'm really very बहुत अच्छा क्या, बहुत अच्छा क्या, अरे साले साब, जरा इनके खातर तो करो जीजा जी, वो काशी वाले केशुका कहते थी के, मैंने क्या का सुना, जा, अख, कमान फेंज, कमान, सपना का गयी, सपना, उस दिन गयी थी, और आज आई है, कहाँ गुम हो गयी थी आप, मैं कहाँ गुम हो सकते हूं, अच्छा यह बता, तेरा वो ड्राइवर देखाय नही सूरत नहीं आते हैं मैं तो मैं नहीं जाना हूंगा अंकल मुझे एक बहुत ही इंपॉर्टन इंटरनाशनल फर्म की मीटिंग पर पहुंचना है सपना को छोड़े जा रहा हूं भो रहे हैं मैं इक ही बात है नहीं जब से तुम आई हो पासी दर उदर देखे जा रहे हो नहीं वो देखे बेटी सपना विनुद के तक गया अरे कुछ दिर तो हमारी खुशी में शरीक होता साल भर के बाद तो यह एक दिन आता है जिस दिन आप बहुत खुश होते हैं अच्छा यह बताई आउंकल आज ही के दिन इस मूर्थी के जनन दिन पर आप लाख और उप जनने इस दुनिया ने कदम रखा था और जन माश्रमी की दिन ही मेरी दुनिया से दूर चला गया अब तो हम उसकी इस बेजान नूर्थी के सारे ही अपनी जिन्दगी की थोड़ी सी खुशी मना लेते हैं मुहन गन शामरे कितने तेरे रूपरे कितने तेरे नामरे देव की मान ने जन्म दिया और मैया ये शोदा ने पाला देव की मान ने जन्म दिया और मैया ये शोदा ने पाला तु गोखुल का वाला बिंद्रा बन का बनसरी वाला ओ आज तेरी बनसी फिर बादी मेरे मन के धामरे जितने तेरे रूपरे जितने तेरे ना मरे काली नाग के साथ लड़ा तू जालिम कंस कमारा बाल आवस्था में ही तू ने खेला खेल ये सारा देरा बच्पन देरा जीवन जैसे इक संग्रा मरे कितने तेरे रूपरे कितने तेरे ना मरे ओ माखन चोर नंद किशोर मन मोहन घन शामरे कितने तेरे रूपरे कितने तेरे ना मरे तू ने सब का जैन जुराया बोचित चोड ठलिया तू ने सब का जैन चुराया बोचित चोड चलिया जाने कब घर आए देली राह ये शूदाविया और व्या कुल रादा डूंडे शाम ना आया हो बेशामरे कितने तेरे रूपरे कितने तेरे ना मरे ओ मा खन जूर नंद गिशोर वन ओ हन खन शामरे कितने तेरे रूपरे कितने तेरे ना मरे ओ, beauty इस beautiful wonderful statue को हम आपने लिया मंगता पाइकल, जानते है ये statue jumper है वाद इसे निकालना बहुत मुश्किल काम है ये काम और तुमारे लिए मुश्किल सवाल जाब नाए statue तुवे मिल जाएगा लेकिन कीमत पचास लाग Done Okay, see you तुम, तुम क्यों आयो यहाँ सवाल जवाब नहीं बेवे जब तुम नहीं आय तो हमें आना पड़ा Boss ने तुम्हे वह मूर्ती पहुचाने के लिए का था ना और वह मूर्ती मैं किसी भी कीमत पर तुम लोगों के नहीं दे सकती किसी कीमत पर भी नहीं नहीं तुम नहीं जानते रंजीत वह मूर्ती नहीं मेरे पापा की जिंदगी है तुम लोग मेरी जिंदगी से खेल सकते हो लेकि मैं तुम लोगों को अपने पापा की जिंदगी से कभी खेलने नहीं दूँगी सवाल जवाब नहीं तुम अच्छी तरह से जानते हो कि तुम्हारे इंकार से ना सिर्फ तुम्हारे पापा की जिन्दगी खत्रे में पढ़ सकती है बलकि किसी और की जान भी जा सकती है जिसकी जान बचाने लिए तुम हमेशा मारा साथ देती आई हो क्या तुम चाहती हो मीना कि उसकी चान रंजीत लीज आखर तुम लोग कब तक मुझ से अपनी मनमानी करवाते रहोगे तुम नहीं जानते हैं जिस मूर्ती के लिए तुम लोग जिद कर रहे हो अगर वो मूर्ती इस हवेली से चली गई तो मेरे पापा आपनी वो बुड़ा तो वैसे चंद दिनों का मेहमान है लेकिन तुम्हारे सामने तभी पूरी जिंदगी पड़ी है मिना इस काम के बाद मैं बहुत से तुम्हारी सिफारिश कर दूगा कि आंदा तुम्हें परेशान ना किया जाए अब इससे पहले यहां कोई आजाए मुझे जल्दी से मूर्थी के पास ले चलो कमान भी ए गुड़ गलना कमान महाराद की जैहो तुम तुम यहा हो तुम जानते हो इसे अच्छी तरह से बच्पन की दोस्ती रही है और जवानी का साथ बहुत दिनों के बाद मिले ओ सूरज बड़ी खुशी हुई मूर्थी को अपनी जगा पर रख दो रंजीर और चले जाओ यहां से सवाल जवाब नहीं सूरज एक बार तुम हम से गद्दारी कर चुके हो लेकिन बास को अब भी तुमारी बापसी का इंतजार है बग खेता हूं मूर्थी अपनी जगा पर रख दो रंजीर इसे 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 मुर्थी ले जाने जो मूर्थी ले जाना दो यह क्या कह रहे हो तुम तुम अच्छी तरह जानती हो यह मूर्थी नहीं तुमारे पापा की जिंद्गी है क्या मैं तुमारे पापा की जिंद्गी इस कुस्ती का अवाले कर दू अगर इनका मकसद पूरा नहीं हुआ तो मेरी जिंदकी अधूरी रहेगी मतलब तुम भी इन जालिमों के शिककजर में चकड़ी हुई हुआ चोर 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 चर्शी ना का तुम रोग चाहू चोड़ा मझे भाजी इसे पकड़े लखना जाने मत देना मैं भी पुलिस पो फोन पेटा कभी में, जिस ठाली में खाया उसी में छेच, हमारा ही खाना खाकर हमेसे नमा खाना मी चोरो चक्के, पता तरे साथ ही कौन थे, नहीं तो मार मार के मैं मा, ये तो अच्छा हुआ कि वक्त पर तो नहीं इस बद्वाश को पकड़ लिया, वरना इसने तो पूरा घर लूटने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी आहा, काशी वाले केशो काका कहते थे, जब अपना ही सिक्का खोटा हो इसमें भला किसी का क्या दोश, मैं तो पहले ही कहता था, कि जहर के पौदे को फैले से पहले जड़ से काड़ दो, नहीं तो पश्टा होगे, अब तुम भी भुखतो और जीजा जी भी भुखते, मू जी जा जी, मूर्ती तो गई, अलबता चोड आपके सामने खड़ा है, क्या, हाँ मेरी बाप तो कभी आपने सुनी नहीं, अब कीजी अपने जलाडले का मुझ काला, तुम बखो मत, सूरज, तुम बता मूर्ती कहा है, जवाब तो सूरज, वर्ना मैं सुम्झे को इस मूर्ती को चुराने के लिए तुमने मेरे घर में पना ली थी, जी जा जी, आपके भू जाते हुए देखा है, सच क्या है, मैं सूरज के मुझे सुनना चाहता हूँ, बोलो सूरज, हाँ या नाम है जवाब तो, जवाब तो सूरज, हाँ माली के सच है, वो चोर मेरा साथ ही था, क्या, और ये भी सच है, मुर्तिया चुराने वाली उस गैंक के साथ मेरा संबंध और ये भी सच है, आपके इस घर में कदम रखने से पहले, मैं सर्ज से पाउं तक जुर्म की दलदल में ढूबा हुआ था, और वाली ये भी सच है, इससे आगे मैं एक लफ्ज में नहीं सुनना चाहता, सूरज, तुम मेरे अपने नहीं थे, लेकर अपनों से बढ़कर मैं पैटे के मूर्टी चुराने के क्या दरूर थी, पालिक, आप मुझे चोर कह लीजे, जो जी में आए कह लीजे, लेकिन एक बात मेरी भी सुन लीजे, मैं, मैं वो नहीं जो आप समझ रहे हैं, और जो मैं तुम्हें समझाता तुम वो भी तो नहीं बन सके, मैं समझ गया, तुम मेरी मूर्थ यह वापस करना नहीं चाहते, तुमने सावित कर दिया कि गयर को लाक अप्रा बरने के कोशिश करो, गयर गयर ही रहता है, चले जाना से, दूर हजाओ मेरी नजरों से, मैं तुम्हारी सूरत तक देखना नहीं चाहता है पास पास, बहुत नातक हो चुका, बहुत ड्रामा कर चुके तुम, यह तो अच्छा हो, समय पर तुम्हारी अस्क्रियत कपाता चल गया, अब हो क्या देख रहे हो, जाओ यहां से, दिख लो अरे नहीं, नहीं, ऐसे कैसे निकल जाएगा, काशी वाले केशो कौका कहते थे, के बुरेकर तो उसके घर तक पहुचाना चाहिए, और यही सोचकर मैंने पुरी साने में फोन भी कर दिया था, इंस्पेक्टर साहिब, आईए, मुजरिम खड़ा है, हत्कड़ी लगाई इस चोड़ी करो, डाका डालो, लेकिन किसी के विश्वास का खोन कभी मत करना, इसे ले जाए इस पुर्टर साहिए, मैं इसकी तरफ पलट कर बिने देखना चाहिए मिलने की कोशिश नहीं करने चाहिए समझ लड़की नहीं हो, इस इलाके में हमारी एक इजजत है, मान मर्यादा है, और कल जब लोगों को पता चलेगा, कि तुम्हारे दिल में उस खतरनाक मुजरिम के लिए कोई जगा है, तो मैं इस इलाके में बाहर निकलने के काबिल नहीं रहूँगा, सपना, क्या तुम य हरकत नहीं करोगी, जिस से हमारी शराफत, हमारी इजजत पर कोई दाग लगे, से तुम, नमस्ते वीजे बाबू, क्या बात है, बहुत परेशान नजर आ रहे हो, मेरी बात छोड़ो अपनी करो, कैसे आना हुआ, कई दिनों से न तुम दुकान पर आये, न तुम्हारे दो से तकाजा करने आया हूँ, मैं तो यूही इदर से गुजर रहा था, एक टेक्सी लेकर मुसीबत में पड़ गया हूँ, कमबक ड्राइवर ही नहीं मिलता, तुम्हारी नजर में कोई हो तो बताओ न, सेट, जब इंसान के पास दौलत नहीं रहती, तो उसकी नजर से भी को नहीं चले जाते, सेट, कह दिया ना तुमसे, तुम्हारा कर्दा चुकाए बिना मरूंगा ना, अब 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 देश मत दो जाए यहां से, अब आचा भीजी अब अब प्रितम नहीं आया हा कि तख यहां आ जाएंगे मा, तुम चिंता क्यों करती हूँ इस चंता में ही मेरे चिता जल जाएगी एक बार आ जाता, तो जाते जाते, समझातो जाती क्या अपने बेहन के हाथ पिले किये बिना फिर वही बात हमारी मा अच्छी हो जाएगी ना, डक्टर साहब हाँ हाँ, जरूर अच्छी हो जाएगी ये इंजेक्शन और कुछ दवाईया है, इनने फॉरन ले आओ और सुनो, इधर आओ गंगा, तुम्हारी मा की बिमारी बढ़ती है चली जाएगी इससे पहले के और देर हो जाएग, ये दवाईया बहुत सुरूरी है मेरी बात समझ गही हो ना ठीक है, तुम ये दवाईया लिया, मैं फिर आकर देख जाओगा गंगा, हाँ मा आई मा मा, तुम आया नहीं मा तू का जा रहे है डॉक्टर ने कुछ दवाईया कही है, लाने के लिए का सिजाय की बिटी इतने दिनों से तो तो काम पे भी नई जा रही है पैसे कहां से आएंगे हमारे होते हुए तुछ इंता क्यों करती है, मा हमारे पास हैं पैसे बेटी, बहुत दुख उठा रही है तुम मेरी खात नहीं, हमसे ऐसी बाते करोगी, तो हम रो पड़ेंगे, मा हमारी मा तो हमारी जिंदगी है अपनी मा की खातिर हम कुछ भी कर सकते हैं तो घबरा मत, थूड़े से पैसे हमने बचा कर रखे हैं अब हम तुम्हारे लिए दवाईय लेकर आते हैं हाँ अंदे उधार लगाओ उधारी दे दिजे मुंचे जी, हमारी मा बहुत बिमार है डाक्टर साब ने कहा है, अगर ये दवाईय ना मिली, तो हमारी मा मर जाएगी अरे गंगा, तुम हो, मने तुम पैचाना ही नहीं, कितने काम जोड़ हो गई हो तुम, क्या बात है मुंची जी, वो पैसे पैसे, कैसे पैसे, काशी वाले केशो काका कहते थे, के पैसे दरखता उपे नहीं लगते के हाथ बढ़ाया और तोग लिये पैसे कमाने के लिए मेहनुद करनी पड़ती है, काम करना पड़ता है, और काम पर तुम कई दिन उसे आई नहीं हो, जा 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 किसलिए, सौधा करने आई हो, कीमत बताओ हमारी कीमत जानना चाहते हैं आप, इस समय, इस कागत के एक पुर्जे पर ये लिखी हुई चंत लकीरे, हमारी तक्तिर की लकीरों से ज्यादा कीमती है हमारी मा बहुत दिमार है बाबू, दक्तिर ने कहा है, ये दवाईया ना मिली तो वो मर जाएगी और हम अपनी मा को मरने नहीं देंगे, चाहे इसके लिए इस गंगा को कीजर से ही क्यों ना गुजरना पड़े क्या सोच रहे हो बाबू, वक्त बहुत कम है, और अब यही एक आखरी दर्वाजा बचा है हमारे लिए ठीक है, इस दर्वाजे से आज तक कोई खालियाद वापस नहीं गया, तुम भी नहीं जाओगी यह गंगा अभी तक क्यों नहीं लोटी, अब तक तो उसे आ जाना चाहिए था यह लोग पैसे और अपनी मा की जिंदगी बचा लोगा पापू नहीं गंगा, भगवान ने जो फुल पुजा के लिए बनाया है इतना नीश नहीं हूं मैं, कि उस फुल को अपने हातों से मसल का किचर में फेंग तो जिस दिन गंगा अपनी पवीतरता खो देगी उस दिन के बाद लोग गंगा के नाम की सौगन देना छोड़ देंगा हो सके तो, हो सके तो मुझे माफ़ के तो गंगा बाबुजी, गंगा मौफी तो हमें मागनी चाहिए बाबुजी, हमने आपको बहुत गलत समझा कुछ तुमने गलत समझा, कुछ मैंने गलत समझा समझ लो सब, वक्त का फेर था बहुत भागी हूँ इस वक्त के पीछे बाबु आज भी इसे थाम सकूँगी या नहीं, ये तो नहीं जानती लेकिन आप जो इस वक्त पर काम आये है, ये एहसान कभी नहीं भूलूँगी कभी नहीं भूलूँगी सेट, तुम आ गए? लो सोचो, आ तो गया अब ने तुमको इस टेक्सी के लिए ड्राइवर ढूमने के लिए कहा था तुम खुद ये काम करोगे, हमने कभी नहीं सोचा था इंसान जिंदगी में जो सोचता है, वो नहीं होता और जो होता है, वो उसने कभी सोचा भी नहीं होता आज तुम मेरी जरूरत में कामाई हो, तुम्हारा ये ऐसान, मुझे हमेशे यद रहेगा लेकिन जब जागीरदार साहब को पता चलेगा तो? इस वक्त मैं तुम्हारे टेक्सी का एक मामुली ड्राइवर हूँ किसी जागीरदार का बेटा नहीं काड़ी की चावियां दो चल्दी कीजी साहब हालत ज्यादा खराब है, इन्हें फोरण हस्पताल पहुंचाना होगा अरे, माची मैं इन हस्पिरिल ले जाता हूँ ये लिजे, बचार से रुपे ले जाएंगे, ले जाएंगे, दिल्वाले दुलनिया ले जाएंगे, अरे, ले जाएंगे, ले जाएंगे आए आगई, आगई मेरी ज्याँ लग जा तीर मिश्टाने क्योट रही वो साफ, टायर पंक्चर हो गया क्या? अरे, तो जट से स्टेपनी निकालो, मैं फट से जैग लगा देता हूँ और तुम खट से दो रुपा देता हूँ अपना रेट फिक्स है, काल हो तो 5 रूपया और टेक्सी हो तो 2 रूपया लेकिन स्टेपनी तो है नहीं, और मुझे किसी भी हालत में इस बिमार और को जल्दी जल्दी होस्पिल पहुंचाना है, नहीं तो यह मर जाएगी इन एक जल्दी उठाओ हस्पिटल ले चलते बहिया तुम्हे क्या हो गया? चलो वाई बहिया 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 महिया मुझे प्रीथा, बृथा हम तो आगए है बिटा को रह ना अरे, खुन निकला है माया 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 मा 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 हमने तो तेरे लिए अपने आपको दाउपर लगा दिया था मा नहीं जानते थे तो अपने बेटी को इस तरह छोड़कर चली जाएगी मा मा गंगा हमारी माँ हमें छोड़कर चली गई साथ अब इस दुनिया में अप पिल्कु रखे लेगे कि अजिए । म केली नहीं, में तुमर साथ हमिस अपनी लाव्ली बदोख व्लेव्ली अजिचय है होई बदी तो अजब होई यहाद है बिलकुल याद है लेकिन क्या करूं बॉस की भी एक अजीब जिद है वो कुछी दिनों में अपना सारा कारो बार समेट कर हमेशा के लिए नियू योग जाना चाहता है उसने का है कि जब तक हो हिंदुस्तान नहीं छोड़ता वो तुमें भी नहीं छोड़ सकता एक बार क्या मैं उनसे मिल भी नहीं सकती किस से बॉस से या अपने प्रेमी से तुम अच्छी तरह जानते हो मुझे तुम्हारे बॉस के नाम से भी नप रहत है अच्छी तुम्हारे लिए बॉस का एक पैगाम है एक घंटे में हमारे हीरे जौरात खरीदने के लिए कुछ विदेशी सौदागर लखी क्लम में आ रहा है और बॉस ने उन हीरे जौरात की नुमाईश के लिए तुम्हें स्लेट किया है मैं नहीं जाओंगी सवाल जवाब नहीं बेवी जाना था तुम्हें पड़े गाई और हाँ मैं फिर से तुम्हें वादा करता हूँ कि इस सौदे के बाद मैं तुम्हें तुम्हें उनसे मिलवा दूगा इट्स प्रॉमिस टाक्सी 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 आ कुरोब बंभधो टाक्सी प्रॉमिस हुआ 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 है दुनिया क्या है दौलत क्या है फुसन की आखर कीमत क्या है ये ना सोचो खरिदरो बोलो बोलो दुनिया क्या है दौलत क्या है फुसन की आखर कीमत क्या है ये ना सोचो खरिदरो बोलो बोलो दुनिया क्या है दौलत क्या है दुनिया क्या है दौलत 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 क्या है देखो ये जुम के पहने थे ये किसी रानी ने जनने ये कहा कब डैसे खों दीये दीवानी ने तेखो ये जुम के पहने थे ये किसी रानी ने दौलत क्या है दॉलेत क्या है दुनिया क्या है ये है क्या ये किसी देवी के गले के माला है ऐसे ही चम्किरे जैसे ही कोई ज्वाला है ये है क्या ये किसी देवी के गले के माला है ऐसे ही चम्किरे जैसे ही कोई ज्वाला है ये पसंद हो तो पुकारो बोलो बोलो इस दो तिंग दुनिया क्या है दॉलत क्या है दुनिया क्या है दुनिया क्या है कैसे ये कंगना जाने क्या इनकी कहानी है जाने ये किस परदिस की प्यार की निशानी है हर हर कैसे ये तंग ना जाने क्या इनकी कहानी है जाने ये किस पर दिस की त्यार की निशानी है ले जाओ ला उतारों बोलो बोलो इन दुनिया क्या है दौलत क्या है उसन की आखिर कीमत क्या है ये ना सुचाओ पर दानू बोलो बोलो एक एक दो तीन एक एक दो तीन तीन आया शरम नहीं आती तुम्हे इस तरह से अपने खांदन का नाम रोशाद करियो बोलो आप अप्ष्ट तीन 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 आप ऱुम्हे प्ष्ट प्ष्ट आप प्ष्ट प्रफ बाइडो बाइडों ऊब इसाम Πीजड कर दिर आज इगरें जिन eremosOT बढए आ आजो लखंनाओ भister पिता है वो ऑंदनाओ कRIकिए चैह जोऊरोा दो दो, copyright कि घ्मापलायों पारे है। बार है भुड़ मोई आचिवार इटाल ज सरेशान है, ज्मापला देला करताइब जालाओ करताइब। करताइब। भी करताएब। करताइब। करताइब। करताइब… जो, पत्रइब। ये ये! अब तक जो हुआए वो सर्फ मैंने देखा और मैंने जाना था इससे पहले कि दुनिया के सामने इस खानदान की इज़त का तमाशा बने, चैले जा अपने कमरे में पापा इतनी राद गये और तुम इन कपड़ों में, जरूर किसी घलत जगह से आ रही हो मुझे माफ कर दीजिए पापा, मैं बैख गयी थी वो तो मैं देखी रहा हूँ वैसे आप लोग अपनी मर्जी के मालिक हैं लेकिन क्या मैं आप लोगों जब पूछने के हमत कर सकता हूँ यह सब क्या हो रहा है आप आज भी कुछ नाहीं पूछे तो अच्छा है कहीं ऐसा नहो आपका ये नालायक और आवारा बेटा आपके खांदान के चेरे से शिराफत का नकाब उठाने पर मजबूर हो जाए मैं समझा नहीं, तुम कहने क्या चाहते है पिछे ओ पिछे पिछे पिछे, तुम आए हो आया निमा आना पड़ा आप जा रहा नहीं नहीं अब मैं तुम नहीं जाने दूगी तुमने आज तक अपनी और कहीं आने जाने से नहीं रोका वा और इस अंजाम आज तुम्हारी आंखों के सामनेpur आज उपने भेहन का उसका एक भाई नेश लोगों की मैफिल से उठाकर लाया और इस खांदान की शिराफत की ये तस्वीर आप लोगों की अपनी बनाई हुई है पजी, नहीं, नहीं एक भाई के नाते मुझसे जो हो सका मैंने अपना फर्स पुरा किया लेकिन अब जा रहा हूँ क्योंकि बेटा होने के नाते मेरा इस खर भी कोई हग नहीं बुझाय तो मेने कह था जिस दिन मेरी नज़र में तुम्हारी इज़त होगी उसी दिन तुम घर वापस आउगे आज मैं तुम्हानी आँखों में एक नई चमक देखना हूँ देखनाओ, तुम्हे अपने खांदान की दुत रिचाराफत का अहाशास हो गया है जिम्मझादारी का इसास हो गया है अपनी भूल का इसास हो गया है आज मेरा बेटा, जो मेरे नजदीक होते होँ भी मुझसे दूर था इस चोटे से पल के साथ मेरे सीने से आ लगा है लाट आओ बेटे अपने बाप के पास वापस आ जाओ आजा बेटे मुझे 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 माफ कर दी मुझे माफ कर दी इडियट मीना को उसका भाई तुमारी आखों के सामने से निकाल कर ले गया और तुम कुछ नी कर सके अगर मीना ने हमारा रासफाश कर दिया तो यू फूल मुझे किसी भी कीमत पर अबो लड़की वापस चाहिए अब उसकी आजादी हमारे लें खत्रा बन सकती है समझाए येस वाट सूरज जेल से फरार हो गया है रंजीत सूरज जेल से फरार हो चुका है उसे शायद मालम हो चुका है कि मीना हमारी रास्तार है इस सब पहले कि सूरज मीना तक पहुचे हमें मीना गिडना करना चाहिए स्पीड रट सर छोड़ दो मुझे मैं कहते हूं छोड़ दो मुझे मैं अपने घर में जलील हो चुकी हूं कि अब मेरा मर जाना ही बहतर है बेभी हमारे जीते जी मौत तुमारे नजदीक कैसे आ सकती है हमा चुटो मुझे चुटो मुझे चुटो मुझे मजरे प्सकाफचिक लांदों! पाँ मिレत एंगा इप एंगा एंगा हम हमेंगे जैस्टार, जदुख भाँ! जडरे को ईशिए मेखगेंगे! हमें टुख़ा एंग! जए शाइएएएएएएएएएएएएएएएएए! कbor बार गयार कर तो टुझा भुलला अब तुक लुख भाग सकता अब तुक भॉख ने सकता पता वो गुन्दे मेरी बेंको ठाकर का ले गए यह जाने के लिए तो में को पीछा करा था तुब इने मेरे रास्ता रोक लिया वरना मैं उन गुन्दों को जिंदा नहीं चोड़ता अब बढ़ता मेरे रास्ते से कहा है तेरी हर चाल को खुब समझता हूं मैं तूने घर में कदम रखते ही सबसे पहले मुझे घर से भाग करवा दिया मेरे डैडी की शराफत का नाजार फाइदा उठा कर हवेली और जागिर की चाबियों पर कब्जा कर लिया इतने से जी नहीं भरा तो मेरे भाया की किमती म मुर्ती पर हाथ साफ करने से पीछे नहीं हटे तुम और अपने साथियों के साथ मेरी बेहन को बढ़ा कर ले जा रहे हो ताकि उसकी इजद को खिलोना बनाकर सरे बादार बेच सको निलांगा सको क्या वक्ते हो आज अगर ये लफ्स किसी और के जुबान से निकल दे तो मैं इसी वांक उसकी रिवार कहा देता हूँ मीना से तुम्हारी बहन नहीं मेरी भी बहन दे आज जिस तरह तुम उसके लिए तरफ रहे हो मैं भी तरफ रहा हूँ काशी वाले केशो काका कहते थे कि दुश्मन की बात उने कभी नहीं आना चाहिए भांजे मैं तो कहता हूँ उल्टा लटका दो इसे अपने आप सच्चाई बग देगा मामा तुम मीना के मामा हो क्या किशन के मामा नहीं किशन वही किशन जिसको बच्पन में अपने अपने हाथों से नदी में भेंग दिया था याद करो मामा अगर याद नहीं आ रहा तो अच्छी तरह से याद दिलाओ आखिर अपनी असलियत पर आगए ना जिजे जिस रास को मैंने किसी को नव बताने की कसम खाई थे आज मैं तुम्हें बताता हूँ मैं जागिदार सहाब का बड़ा बेटा क्या उनका खोयावा किशन नहीं तुम्हारा भाई हूँ नहीं यह नहीं हो सकता कि मेरे भाईया तो मेले की भीड में नदी में टूब गए थे नहीं रिजे तुम्हारे भाईया नदी में डूब कर महीं माले थे चांते उनके साथ क्या हुआ था हैपी बादे तू यूूू। धेख रहू ना चोटी बहन तुम्हारे पत्री अपनी पहली बीवी के बेटे पर उपया किस तरह पानी फ्रिलता रहें अगर इन दोनों के प्यार की यही हालत रही तो तुम्हारे बच्चे दो गलियों में भीख मांगते दिखाई देंगे चल्म देने वाली तो चल्म देकर मर गी लेकिन यह तो मुझे जीते जी मार देना चाहते है और भया आधी जयदात का मालिक तो एनीका ये लाडला है ना चल्म ने मेरे बच्चों की तक्दीर में क्या लिख्छा है इस कमभशी तक्दीर में उपर वाले ने क्या लिख्छा है वो तो तुम भूल जाओ अब तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए इसकी तक्दीर कैसे बदलता है वो ज़रूर देखना मामा तुम तो कहते थे मेला दिखाने ले चलोगे नहां क्यों लाए अरे बच्चे थोड़ी दूर आगे बस मेला ही मेला है मैं सब जनता हूँ तुम मुझे मेलादी करने के बादे यह लाकर मार लाना चाते हो अगर तु सब कुछ जाने चुका है तो तुझे जिन्दा छोड़ना खतरनाख साथी चाहिए बहुत खतरनाख साथी चाहिए नहीं नहीं और कितना बड़ा दुन करहते है मैं तुम्हें जिन्दा नहीं चोड़ाँगा है मुझे भाए मुझे मुझे भाया, आपने बहुत वर्णाष्ट किया, बहुत दुक उठाएं आपने, मैंने, मैंने हcorner, भी जून किया आपर, नहीं जानता हूँ इस चिनम में अपने पाप का प्राष्ध कर सक Спर हूं नहीं? मुझे माफ, मुझे माफ करतो भाया, मुझे माफ करतो भाया, बुझे, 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 या, आज तुम्हारे आसों ने मेरे सारे दुख दो दिये पुर्च दो या आसो, और चला, हमें जल से जल मिना को डूने गालना चाहिए अब तो हम अकेले नहीं हैं, आज से हम दोनों भाई एक हैं जीजा जी का बड़ा लगा किशन जिन्दा है, जिन्दा है, क्या कहना चाहते हो, तुमने तो उसे अनाथ आश्र में डाल दिया था ना, नहीं नहीं बहन, मैंने तुमसे जूर बोला था, मैंने उसे नदी में फेक दिया था, मुझे का मालूम था, वो ये किशन सूरज मन कर इस गर में आजाएगा, क्या, तुम, तुम इतनी नीच हरकर कर सकते हो, ये मने कभे नहीं सूचा था, बहन, तुम ही नहीं तो कहा था, कि अगर तुम्हारी आउलाद सारी जाइदात की मालिक बन जाएगी, तो तुम मेरा बढ़ाब अभी सुधार दो, अब तुम मुझे तुम थोकर मार रही हू ये तो सिफ थोकर ही मार रही है, मैं तुम तूनों का जाव डादाली की कोशिश की, तुमने मेरे बेटे को मुंचा जिदा किया, मैं तुमने मेरे सुर्दा नहीं तुम्हे टुदा नहीं छोल भी। तो जो इस पापी की पाद तुम्हें आ गई, मुझे माप कर गी जो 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 फट जाओ मेरा किशन इतने दनों तक सूरज बनकर मेरी आखों के सामने रहा और मैं उसे पैचान न सका जो हाथ मेरे बढ़ापे का सहरा थे उनी हाथों में मैंने हतकरी पहना दी कितना बदनसीब हूँ मैं, कितना बदनसीब हूँ मैं यह किसमत का फेरी है बुलबुल तुझे शेर बनाना चाहिए था बकडी बना दी मुझे दिलेड बनाना चाहिए था बटेड बना दिये ये मत समझना कि मैं नशे में हूँ हम दोनों के साथ बहुत नाइंसाफी हुई है हमको शिकायत करनी चाहिए आवाज उठानी चाहिए उस भगवान के सामने जिसने दुनिया को बनाया मुझे बनाया, तुझे बनाया मगर ऐसा क्यों बनाया कहीं उसने भी शड़ा पी कर तो नहीं बनाया लेकिन ये बगवान साब मिलेंगे कहां अजय भाए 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 पितल क्या अजय भाए पितल क्या चाहिए मिल गए आप लेकिन इस वक्त तो आप भी बहुत मुझीबत में नदर आते हैं हमारी फर्याद क्या खाक सुनेंगे खर्ट आप हमारी मदद कीजिए या मत कीजिए हमारा फर्द है आपको आपकी ज़ए पहुचा दे जय बजी रंग भाई जय बजी रंग बजी जमा करके मंदिर बनवाएंगे अब हो खोचू तब यह तो ठीक है ना इदर ला हमारी मूर्ती आपको देता है कि लिए देता है तुम लोग इस बेचारे भगवान को मिट्टी में दबाकर इस पर जुल्म कर रहे हो मैं यह नहीं देख सकता अजय आजय चाहिए लगता है शरावी ने इमारा राज जान लिया है इससे असानी से छोड़ना नहीं चाहिए ले चलो इसे अपने साथ खोड़ दो कामोश कामोश क्या नाम है तुमारा प्रीतम एई चोड़ देशे प्रीतम आज तुमने क्या देखा अजी देखा क्या साथ मैं सबक पर बैठा अपने भगवान को याद कर रहा था कि भगवान जी के दर्शन होगा वो फूलों के गंले मैंसे अचानक टपक पड़े मेरे सामने अच्छा मैं तो यह चमतकार देखकर चौगी गया था साथ प्रीतम तुमने इस चमतकार के बारे में किसी से कुछ कहा अजी इन लोगों ने मेरे को मौका ही कहां दिया मैं तुमा सारी दुनिया में शोर मचा देता इस बात का तो इसका मतलब यह है कि वक्त आने पर तुम शोर मचा सकते हैं हाँ जरूर अब्दुल जरा प्रीतम साथ की थोड़ी खातर करो आपके पास थोड़ी सी है एक नोटांग से काम चल जाएगा सच्छी अरे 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 टूट जाएगा मेरे हाथ टूट जाएगा मेरी बात तो सुरो देखो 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 अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं शोर नहीं मचाऊं तो इस मूँपर बोतल का ढखकर लगा दीजिए सच्छी अरे आप अच्छा हुआ आप बड़े मोगे पर मिलके इन्होंने भी कोई चमतकार देखाएगा रंजीत यही वह आदमी है येस बस बस आप इनके भी बस है भाई बड़ी खुशी हुए आपसे मिलके इनके तो मेरी पुरानी जान पैचान है भाई शूट हम गोली मारते से हुजूर मही भाब मेरी बात तो सुरिये अरे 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 आपने तो ऐसे कह दिया गोली मार दो जैसे कोई भूल भेगा मुझब आप जानते गोली लगने से इनसान मर जाता है और मैं मरना नहीं चाहता है मैं मरना नहीं यह भी किसी चमतकार की वज़े से यहां पर है क्या नहीं इसकी लाइट चिगाने लगा दो मारेगे यह तो वही दोनों है जो हमारा पिछा कर रहे थे इन्हें कहीं सक तो नहीं हो गया मैं तो कहता हूं भाग चलो क्या हो भाईया इन मेंसे एक शक्स को मैंने पैचान लिया है विज़े यह वही था जो इसी वैन को ड्राइव कर रहा था जिसमें गुंडे मिना को उठाकर ले गए थे धक तेरी की अगर इन मेंसे एक भी हाथ आ जाता तो जरूर उनके अड़े का पता लग सकता था चाहिद इस वैन की तलाशी से कुछ मिल जा है अव देखे रिया यह देखो पुलीस आप अंदर शुजाओ मैंने सिमालता हूँ हलो मिस्सर विजे क्या अला है इंस्पेक्टर साब चीक है क्या कुछ गरबर है यह ज़रा काडी कराब हो गई थी मैं कुछ मदद कर सकता अब ही स्टार्ट हो जाएगी यह देखिए स्टार्ट हो गई ओके बाई-बाई-बाई वह मुसीबत तो टल गई अब इस बचारे का क्या करें गंगार की भाही की लाश को इस तरह रास्ते पतो नहीं छोड़ सकते वह दुनों मिलकर कम से कम इसका आक्री संसकार मैं जिन्दा हूँ पहली गोली मेरे को यह लगी मगर इस गुड़ लक की वजया से बच गया दूसरी गोली मेरे को यहां लगी उस में सोड़ा सा खून निकला और मैंने यहां से लेकर थोड़ो यहां उसको मसल दिया और लंबा पढ़के सो गया आँख खुली तो आप दोनों को सामने पाया विज्या बाबू, मैं तो बज गया लेकिन आपकी बेहन मीना को उस बदवास ने कैट करके रखा है तुन जानते हो मीना कहा है इना कहां ये तो मुझे मालू है लेकिन उस जगह का रास्ता मुझे नहीं मालू आज वहां मैंने एक ऐसा जबतकार देखा जो मैं आपको बता नहीं सकता क्या देखा तुमने? वो वैसे तो इनसान बाहर से सीधा साधा और शरीव नजर आता था लेकिन जलाद की तरह ऐसे गोली मारने का हुकम दिया जैसे मैं कुई खिलो नहीं हूँ कौन था वो? वही सपना टी एस्टेट का करता धरता सपना देवी का भाई विनो सक्सेना क्या? तुमारा मतलब है उस गैंग को बस वो है? हाँ विनो इंपोसिबल, नामुम्किन मैं नहीं मान सकती मेरे भाईया ऐसे हर गे जहीं हो सकते याकीन तो मुझे भी नहीं आता सपना लेकिन मैंने जो कुछ कहा वो सब प्रीतम न अपनी आखों से देखा है वो नहीं आपके पास वो क्या? अरे वो मतलब यह प्रीतम, तुमने देखा क्या? देखो जी जूट बोलने की आदत तो हमारे खानदान में साथ पुष्टों से खतम हो चुकी और सच बात तो यह है कि वो आप ही के भाई थे जिनोंने वेजय बाबू की बेहन को कैद करके रखा है और मुझे गोली मारने का हुकम दिया सा अब आप माने या नहीं माने वो आपकी मज़ी अरे भाई थोड़ी है शराप भाईया, हमें किसी भी तरह उसर्डे का पता लगाना होगा नजाने वो कमवक्त, मेना के साथ क्या सलुक करे यही तो मैं भी सोच रहा हूँ अगर देर होगी तो अंदेर हो जाएगा सपना अगर तुम चाहो तो हमारे मुश्किल आसान कर सकती हो सूरज, अगर सच मुझ मेरे भाई इस साधिश के साथ ही है तो यकीन मानो मैं अपने हाथों से उन पर गोली चलाने से पीछे नहीं हटूँगी उल्लोग तुम, सिर्फ इतनी सी बात के लिए तुम यहाँ चले आए जब कर मैं तुम्हें हजार बार काया चुक्त होगा तुम्हारे यहाँ आना, किसी वक्त भी खत्रे का बाहिस बन सकता है जिससे आप इतनी सी बात समझ रहे हैं, वो इतनी सी बात नहीं है, बॉस रह सोचे, आपकी वैन उस शराबी की लाश के साथ दुश्मनों के हाथ लग गई है किसी वक्त भी खत्रे कोई हो सकता है कुछ नहीं होगा, तुम्हारी उपर की मंजिर खारी हो चुकी है अवल तो सूरच, खुद एक फरार मुझरिम है, पुलिस तक पहुचेगा ही नहीं अगर वान परसन भी इसका कोई चांस है, तो इससे पहले तुम पुलिस में जाकर रिपोर्ट लिखा दोगे कि हमारी वैंक चुरी हो चुचकी है, हम पर कुछ शक नहीं रहेगा खड़े-खड़े मेरा मुझ क्या देख रहे हो, जो यहां से उसना, वो हमारे विदेशी दोस्त, कब तक पहुंच रहे हैं सर, उनकी सीक्रेट मेसेज की मताबिक दोग दोग नहीं के अंदर पहुंच जाएं इस साखरी सौदे के बाद में और सादर रिस्क नहीं ले सकता हमें जल्द से जल्द अपना कारोबार समेट कर इस देश को पुछ दिने के छोड़ देना हो पुरी तयारी करो कौना तो? तुम हम को कहां छोड़ कर चला गया था स्वीटी पाई चला गया था लेकिन अपको आ गया तुम और चला अटा नए, हम तुम्हारे साथ नहीं जाएगा पहले ये बोलो, तुम हम को ड्रिंक पिलाएगा ड्रिंक? धरूर को पिलाएगा मैरी चान हम तुम को आएसा ड्रिंक पिलाएगा कि तुमारी च्टी और आए बाई बस पहुँच गए क्या हो? कौन हो तुम? यह यह वो जगह तुम नहीं और तुम? तुम भी वो नहीं तो क्या हो डार्लिंग? यह जगह वो न सही मैं वो न सही लेकिन तुम तो वही हो आहां यह यह भी वही है यह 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 हो यह यह हाँ वह आजा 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 ये तनहायां ये अंगडायां मैं हसी तुझवा ये समाँ फिर कहा ये तनहायां ये अंगडायां मैं हसी तुझवा ये समाँ फिर कहा होती है तो होने दो विस्वाईयां ये तनहाईय ये अंगडाईय नहसी तूजवां की समाँ फिर कहां गोती है तो होने दो नुसबाईय ये तनहाईय ये अंगडाईय है का एंगडाईय ये तांग मुझा जाए जाए मिल गई नजर क्यों जूनके नो तुमी कबड़ ना हमी कबड़ ओ गया है क्या मिल गई नजर क्यों जूनके मस्ती में है आज दो पर चाईया लेल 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 ये तननाईया ये अमिडाईया और से सुनो है ये दाज क्या और गी है ये एक वाज क्या दूर दूर से और से सुनो है ये दाज क्या आ रही है ये एक वाज क्या दूर दूर से बश्ती है जैसे कही जरगाईया ये तननाईया ये अमिडाईया लालालालाला रात ये हसीं संब हम न शिंक्र न जाए हम किन में बस चहीं यूँ तोब के रात ये हसीं सुन को हम न शिंक्रें में जाए हम किन में बस चहीं यूँ तोब के तेरी आंखों की ये बहराईया ये तनहाईया ये अंगराईया मैं जसी तु जवां ये समां फिर कहां होती है तु होने दो तु सुवाईया कौशिश बेकार है सुड़ी फाई तुम ये सुड़ी फाई मैं तुम्हें बहुत पहले ही पहचान गया था अब जरा तुम मुझे भी पहचान दो ले जासे आख प्रुम आख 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 सुड़ी श्युरे आख फोफजी था रखियो पिला किया मैं। पिला किया मरिया? Hाँ पिला किया? शरुछी एकिया मने जिरम है? फ्हाँ मतला किया है? हाँ हाँ? हुव़ जयाज़ चौसके तजूफ जयाज़ ऑ्रिभी लगs ुछुछुछुछुछुछुछुछुछु ुछुछ। ुछुछुछुछु-ॕुछु- Ф 온ty but benig ु.. ेजु ुछु कर दो चलाओ वार तो और रारी है यार दो प्रबद है जड़र, जड़र, जड़र जड़रर, जड़र एफल दो प्राइब प्राइब है और झापा है है लृटंग चसना चर्टा आहांग लु चोहिं है हाँ हमाल फराइशender करको! जोड़ता हूं, खोड़ता हूं आई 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 अब देर मत कीज़े मेरे पीछे पीछे आईए अरे घबराईया मत जब तक मैं हूं आप पर कोई उंगली भी नहीं उठा ज़कता अरे सुनो, हामस, आउ मेरे पीछे आउ, मैं सब कीछा भी गुमाया दूँगा, आउ मेरे पीछे आउ अरे अपने बड़े भाईया को प्रणाम करो बड़े भाईया, हाँ, यही तो है, हमाने खोय वे किछन भाईया भाईया मीना इससे पहले के कोई और मुसीबत आजाए, जल्ली चलो विनूत, मैं सोच भी नहीं सकता था कि तुमसे मिल पाऊंगा विनूत, जल्दी चलो, कोई और तुमारे इंतिजार करा, चलो सपना, मेरी बहन देख क्या रही हूं सपना, यही है तुमारे भाईया, और मेरी सब कुछ आज तक इनी की प्यार के खातिर, मैं जल्मों के हाथ का खिलोना बनी रही हाँ सपना, यही तुमारे भाई है, जिस विनूत को तुम अपना भाई समझती रही, वो तुमारा भाई नहीं, एक बहुत बड़ा समगलर है सोच क्या रही हो सपना, तुम्हारे भाई में बहुत तक्लीफे उठाई है, क्या आज भी वो अपनी बेहन के प्यार से दोरी रहेगा भाईया दिवारे बहुत मजबूत हैं और तुम्हारे बाजू बहुत कमजोर यहां से बच निकलने का कोई रास्ता नहीं है, अब यहां से तुम्हें सिर्फ तुम्हारी मौत ही आजाद कर सकती है अपने घर में तो कुत्ता भी शेर होता है, इमत है तो एक बार मुझे इन सलाखों के बाहर आने दे, फिर देख जिन्दगी किसका साथ देती है तुम बहुत चालाक हो सूरज, मुझे बुजदल कहो गालिया दो, लेकिन मैं उनमें से नहीं छो तुम्हारी इस चालाकी की चाल में फस चाओं हाँ, अगर ये महाशे होते, तो जरूर बेवकूफ बन जाते, क्योंकि आज तक इनकी ही बेवकूफी की वज़े से, मुझे साइंटर नेशनल स्मगलर, पुलिस की आँख के नीचे भी अपना काम करता रहा है जानते हो कैसे? अब तुम्हारा काम दमाम होने का वक्त आ ही गया है, अपने गुनाहों के जो रेशमी थागे तुम आज तक अपने गृग लपेटते रहे हो, वही अब तुम्हारे लिए लोही की मजबूच जिन्जी ने बन चुके हैं, वो दिन दूर नहीं जब तुम्हारे अपने गु सिर्फ इसलिए तुम्हें जिन्दा रखा कि वक्त आने पर तुम्हें कानून के हवाले करके खुद निकल जाओं, क्योंके जनाब की सूरत हमसे मिलती है कमीने, अगर मुझे पहले से तेरी एसलेट का पता चल जाता, तुम्हें तेरा खोन पी जाती है ये सपना तो अब सपना ही रह जाएगा सपना देवी, वैसे जितना संदिल आप लोग मुझे समझ रहे हैं, उतना में नहीं हूँ अपनी मौत से गले मिलने से पहले, मैं तुम प्रेमियों को तनहाई में रहने का थोड़ा सा मौका जरूर दूँगा जीब भर कर एक दूसरे को देख लो, गले मिल लो, प्यार कर लो, क्योंकि सुभह की पहले किरन तुम सब के लिए मौत का पेगाम लेकर आएगी चाइन बॉम मैंने वहार रखवा दिया है ठीक सुभह के छे बजे, ये इमारत एक खमाके के साथ उड़ जाएगी और मेरे चुर्म के निशान के साथ साथ तुम सब की जिन्दगी के निशान दी मिट्टी में मिल जाएगी हलविदा, खुदा हाफीज, गुद्बाए अज़िए, चल्दी हाथ लगा उपार जाओ करता हुदा, चल्दी तुम खोला खोला क्या देखता है, भगवान को अंदर रखो संभाल के ये जा मूर्थी है, उसके पास में दूसरी मूर्थी रखो, और नजीख लाओ, येस, गुट रंजीट, बॉनेरी बॉस Good evening, रंजीट कल गणेश विसर्जन का दिन है, और इस दिन का हमें बहुत दिनों से इंपजार था विसर्जन के बाद, तुम मूर्थी को पानी की तह से निकालोगे, और उसके बाद समंदर में बीच खड़े हमारे जहाज पर पहुचा दोगे आप में थाद, पहुचा दोपना विसर्जन को विसर्जन के इंप्सका दोगे अजीट, रूख वे देल? यह सर वे रूज जब एगाई झाम आप जब एगाई एग जब एगाई जब एगाई मुझाई मुझाई प्रिवा प्रिवा जीने पर टाम बॉम टाम बॉम? यह ज़िए बोलो गनेश महराज की ज़िए लेष महराज की ज़िए शभरिभर में भोप्रिए लेष महराज की ज़िए जब एगाण दुआ आव ठना प्रेव प्रण जला हुआ है जट हो लाइ खाल खाल्ग लाइड़ बाइड़ राद लॉट है खाल्ग एमाज गल्गण खाल आ अब खिर्का झार खेड्ग है गःड़ करिक जड़ का जया ज बहुआ है फाल लुट हुआ है मूर्टी गणेश की, अंदर दौलत देश की मूर्टी गणेश की, अंदर दौलत देश की मूर्टी गणेश की, अंदर दौलत देश की लोगों देखो चान से, पूचो इस बैमान से क्या चक्कर है हो आध मारी चक्कर है मूर्टी गणेश की गली-गली में शोर है, साधू नहीं ये चोर है, उपर से कुछ और है, अंदर से कुछ और है तुम इसको परचान लो, ओ दीवानो जान लो, क्या चक्कर है ओ आज मारी तक कर है मोर्डी धरेश्की, संदर जौन जेश्की, जोबों देखो ज्यान से, उचो इस वैमान से, क्या चक्कर है हो आज मारी चक्कर है लेकर उसका नाम को, करता है ये काम तू काहे को भगवान को करता है बगणाम तू पर लेकर उसका नाम को करता है ये काम को काहे को भगवान को करता है बगणाम को काजल साथ खुल जाएगा ये तेरा खुल जाएगा क्या चक्कर है आज हमारी चक्कर है मूर दी गरेश की अंदर को लस्टेश की दोगों देखो घ्यान से पूछो इस प्रिमान से क्या चक्कर है आज हमारी चक्कर है ये कोई शैथान है ये पापी इनसान है ये मेरा अप्मान नहीं धरम का ये अप्मान है ये कोई शैतान है, ये बापी इंसान है, ये मेरा अख्मान नहीं, धरम का ये अख्मान है रोके ये भगवान को, रोको इस शैतान को, क्या चक्कर है, ओ आधा मारी चक्कर है एक देवता पर, कीचर उछान रहे हैं, शर्मानी चाहिए, नेक काम में विग्ण डालने वालों को, बाहर रिकास दो भाई हो यहां से, ऐसे महापुरुष पर लांचन, ची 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 जैने आप महापुरुष समझते हैं, जानते हैं आप इनकी असलियत क्या है? एक इंटर्नेशनल स्मगलर है यह, दूंगी है, फैबी है जै गणेश महराज, इतना बड़ा लांचन, काश धर्ती इस समय भढ़ जाती, और हम इसमें समाह जाते तुम अपने इंचाला के उसे, इन भोले भाले लोगों को दोगा नहीं दे सकते हैं भाईयो, अगर आप लोगों को हमारी बादों पर विश्वास नहीं, तो हम अभी सावित कर सकते हैं देवता के इस मूर्ती के अंदर हमारे मंदिलों से चुराई हुई पुरानी मूर्तिया हैं और ये स्मगलर, आप सब की आँखों में धूल जोंकर अपने देश की इज़त को गरों के हादों बेचना चाहता है ये जूठे, भाईयो, सच जाना चाहते हो, तो आगे बनो, और अपनी आँखों से देखो arta अपने के अपने का अपना चाहता है करते हैं को कोenschaftो ज सकत पंचने के बनेशितRCे का ते चूपता है ते पलि ग surfboard झाल झाल जरेचरी भी लुफिक्त पलिए भी क्यों पाखएगार कर्णा उसको गुल्रिवा करना इसको गोली बारतूगा हुआ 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 है हुआ हुआ है की ईPhone क्ष necessary कर दॉ propaganda कर दॉपन कर दोन कर दोorgt कर दॉपन वह कर घ्ल कर दॉपन कर दॉपन प्वाला फसलिए उब हो आपको झाल प्रब में हमाने ऊचर बडनाने को सुटने को यादे था जाल लुट बाहर फ्रहार फ्रहार लुट ही और झाहर फिस्ट व पझ बादे कि अरे खर इंद एंद दो फिध खब खखए मैं! कर दो दो आपारा करी करता है कि इंस्पेक्टर साफ आपके पहुंशने से पहले ही खुद्रत ने शैतान का इंसाफ कर दिया इस्टर सूरच चानता हम इंस्पेक्टर चलिए भाया विजय तुम्हारा भाई भी तो कानून का मुझन है और अभी मेरे जुन का इंसाफ बाकी है चलिए इंस्पेक्टर चलो सब चलो भाया तुम अकेले ही आया हो बड़ भाया कहा है वेचा है तुम तो उन्हें जमानत पुछड़ाने गय थे न हाँ सूरज इतने साल तुम उससे दूर रह बेटा क्या आज भी दूरी खड़े रहोगे पता जी मुझे माफ नहीं करेगा बेटे एक बार मा नहीं कहेगा मुझे माफ की देगा मैंने आज कुछ ज्यादा ही पीजी है वो तुम आ देखी रहा हूँ आजी बात किया मेरी बैन इतने बड़े घर की बहु बन गई है इसलिए मैं बहुत कुछ हूँ अगर आप देरे भरज़ों पर रहते हैं तो ये काम जरा मुश्किल था आपके पाउं की दर हैं पाउं जहां होना चाहिए होई हैं लेकिन चूने की जरूरत नहीं बस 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 आपको जरूरत नहीं होगी मगर मुझे तो हैं आप इतने बड़े आतनी हैं मेरी नजर में सब बराबर हैं कुछ छोटा बड़ा नहीं है तो फिर मुझे इजाज़त दीजिए मैं अभी जाकर करता हूं उस देड़ फुट के विलन के साथ एक तक्कर